मुझे म्यूजिक बहुत अच्छा लगता है और मेरे म्यूजिक सीखा भी है, गाई की सीखी है बचपन में, करनाटिक म्यूजिक, तो जब भी मैं किसी म्यूजिक शो में आती हूं, मुझे बहुत अच्छा लगता है, पर यहां अलग-अलग songs सुनने को मिला, क्यूंकि हर पार्टिसिपिन्ट एक ट्रिब्यूट पेश कर रहे थे कोई अपने दादी के लिए, कोई अपने गुरू के लिए, कोई अपने गुरू के लिए तो I thought some of them were really nice and importantly यह concept मुझे बड़ा अच्छा लगा कि रश्या से एक लड़की है, नास्तिया, कितनी बड़ी बात है कि वो हिंदी बोलती नहीं है, उसके, you know, खून में कोई हिंदुस्थानी खून नहीं है, फिर भी वो, she enjoys Indian music and that's what's brought her all the way here, it's incredible एक दूसरा लड़का है, जो यूएस से आया हुआ है, वो भी Hindi नहीं बोलता, हालाकि हिंदुस्थानी है, पर जब वो गाता है तो उसके, you know, उसमें कोई अच्छा पता ही नहीं चलता, I think it's incredible, what a way to, you know, really discover new talent and give a platform like this so, you know, they can follow through with their passions. Actually, ये competition का हिस्सा नहीं था, पर बेन जो है, जो यूएस से है, उसने मेरे लिए, मेरे ढोलना गाया, भूल भूलाया से, और इतना अच्छा गाया, मतला, बहुत डिफिकुर्ट सॉंग है, क्यूंकि यूँ क्लासिकल बेस्ट है, और, you know, पर उसने आसानी से इतना इतना मैंने जाकियों से हग किया, बहुत सिंसिर सिंगर लगा मुझे वो, मैं गाती हूं जब कोई नहीं सुन रहा हूं था, क्यूंकि मैं अच्छा नहीं गाती, पर ऑविसली शॉक बहुत है मूजिक का, बच्पन में जैसे मने बताया कि सीखा है, मेरी मम्मी और मेरी बहुत थे सामने गएं इना रचा काथे हैं। और मने यह रचा उनली मूजिक का बहुत जैयादा शॉक भी हमध नहीं होती हूंकिस सामने हैं। वह इतना शवकंते हैं। यह यह पिरह उत्त विल्म जेरा शीमा धियूनियोंॉनह, इसमादरबगी लगा उतर आप ज 온ke यह उत्ट थीटर में जाके देखिएगा जरूर सलाम